तो इस तरह से distance healing का ये एक process हुआ distance healing के और कई processes हैं जो मैं आने वाले वीडियो में बताऊँगा तो प्रार्थना भी अगर आप करते हैं जैसे किसी के आरूग्य के लिख के लिख कर रहे हैं तो इसी प्रकार अगर आप किसी के घर के लिख कर रहे हैं तो उसके निवारण के लिए भी simple सी संकल्प है उसी हल्दी पे या chalk powder पे आप ये संकल्प बोलें कि 100 और जो वेक्ती है उसका जो घर है उसका नाम लेके कि उनका जो घर है जिसमें वो रहते हों उसे आरूग्य मिले उस घर को आरूग्य मिले इस तरह से आप बार बार बोलते रही है दो मिनट तक या पांच मिनट तक या कम से कम 30 सेकिंड तक और उसके बाद फिर हल्दी को वापस circle में और घुमा दीजी क्योंकि आपको circle में इसले घुमाना है तो भी क्योंकि वेक्टी विशेश का या उसके किसी वस्तु का नाम लिया गया है तो वह फायदा जो है उसको फिर भी होगा क्योंकि संकल्प में उसका नाम या उस घर का नाम mention किया गया तो भी result आएगा बट 4 दिशांच में या सबीशांच में घुमाना गूल clockwise गुमाना है, anti-clockwise नहीं गुमाना है जब यह आप हल्दी चॉक पाउडर उड़ाते हैं तो clockwise गुमना है तो इस तरह से आप यह काम कर सकते हैं और लाभानवित हो सकते हैं यह आप अपने लिये भी कर सकते हैं अपने घर के लिए भी उड़ा सकते हैं जब घर को आरग्य मिलेगा तो automatically वास्तुदोष खत्म हो जाएंगे उनका निवारन हो जाएगा जो व्यक्ति को आरग्य मिलेगा तो automatically उसके दोष बिमारियां सब ठीक हो जाएंगे और वो व्यक्ति सुखी होगा ठीक है? तो उमीद करता हूँ कि आप इससे लाभानवित हो अगर आपको अपने पश्वों के लिए उड़ाना है तो भी कर सकते हैं कि आपके गाएं हैं, भैंस हैं, जो भी हैं, बक्रियां हैं या कुछ है तो आप कह सकते हैं या कुट्टे हैं तो आप ये कहके उड़ा सकते हैं कि मेरे कुट्टे को, या मेरी भैंस को, या मेरी गाय को या और कोई जानौर हो आपके बाद गोड़ा, गधा जो भी है तो उन्हें आरुग्यमिले इस तरह से कहके और उड़ाईए तो उन्हें आरोग्य मिलेगा वो आपके घर में हो तो भी आप ये हल्दी उड़ा सकते हैं कोई वेक्ति आपके घर में है और वो बिमार है अगर वो आप उसको सिद्ध जल बना के देते हैं कमांड करके देते हैं कि उसे आरोग्य मिले वो नहीं पीता है तो आप उसके लिए हल्दी उड़ा सकते हैं अपने घर में उपस्तित होते वे भी ठीक है तो जादा से जादा ये कार कीजिए जितना जादा बार करेंगे आप ये हल्दी उड़ाना या पानी बना के उसको पिलाना तो वो बिमार जल्दी से जल्दी ठीक होगा ठीक है तो आ आप दूर बैठे वेक्तियों को भी लाभानवित कर सकते हैं, ठीक कर सकते हैं, नमस्कार.